प्रक सिखाने वाली और लोगों को ये बताने वाले कि लोगों को भी आपने हकों के लिए जागरुक होना पड़ेगा जिस तरीके से सड़के लबालब पानी से भर गई हैं, मकान बह गए हैं, वियाईपी एरियास जिसको हम कहते हैं, वहाँ जल भढ़ा हो है, चार पांच प जिसक कर दोनी को जोनोग हैं, तो जब दिल्ली में जलबाओ होता है, ऐसी घठनागटी है, तो दिल्ली सरकार कहा है, रती है रती है, हम को रोनी और जटेती है, जलब करकार से लोगों को बचाना को अब चलम यहाँ ऑंक पक्रिशी कर जाती हैं, लेकिन सरकार है नि नगर लगाई हैं पानी निकलवाए और लोगों को राद दिये सर्द मिंटो रोड की बात करें तो यहां पर ऐसी क्या पानी की निकासी की विवस्ता नहीं अब तक हो पाई है और क्यों नहीं हो पाई है तो कि हर साल हम देखते हैं कि इसी तरीके से गाड़ियां फसती हैं यहां पर ववस्ता बनी है ऐसा नहीं है ववस्ता है ववस्ता को चेक करना पड़ता है बारी तो हर साल आती है नाले साफ हुए के नहीं हुए पंप काम ठीक कर रहे हैं के नहीं कर रहे हैं अधिकारी मोनिटर कर रहा है के नहीं कर रहा है, ये सरकार को देखना पड़ता है, लेकिन जब सरकार सोती रहेगी, तो दिल्ली की जंता ऐसे रोती रहेगी. मौनसून से ठीक पहले सेविक एजनसियां और दिल्ली सरकार के बीच में मिटिंग्स होती हैं, जायर सी बात है मिटिंग हुई होगी, तो उसमें क्या दावा किया जा रहा था दिल्ली सरकार के अधिकारियों द्वारा की हमें तैयारी कर ली हैं? हमने जब मिटिंग मुलई थी तो हमने पिछले वर्ष जहां जान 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 बरा हुआ था, वो सारे पॉइंट दिल्ली सरकार को बताए, पीड़ लूडी के कारण से, जल बोर के कारण से, वो सारे बताए, और हमने काया कि इन पर पहले से काम करो, हमां पंप लगाओ, मसीन लगाओ जो काम करना आपको करो तो दिल्ली सरकार ने हमें विश्वाद दिलाया था कि हम अच्छे से काम करेंगे आप निश्चें तरहो लेकिन दिल्ली सरकार सिरफ कहती है करते कुछ नहीं है लेकिन ऐसे में MCD की क्या जिम्मेदारी आप लोग मानते हैं? MCD की भी तो जिम्मेदारी है, पानी की निकासी की? लेकिन ऐसे में जगतपूर चेक करका है, उससे पहले में और जेके चेक करका है, तो रोज हम फिल्ड में उतरते हैं और रियल्टी चेक भी करते हैं, अपने काम की भी समिक्षा करते हैं। अपना पला जाड़ दिया है, और साफ कहा दिया है कि मिंटो रोड पर जो एक शक्स ने अपनी जान गवाई है, उसकी जिम्मेदार दिली सरकार है, और अब मैं आपको तस्वीर दिखाना चांगा है, इस मिंटो रोड के ठीक नीचे की, जहां पर पानी भरा था, फिलाल य यह कनार पेस की तरफ जा रहा था, इसी गाड़ी ने, यह कुंदन की गाड़ी है, चपन वर्षिय शक्स ने, जिसने अपनी जान गवाई है, और जब यहां पर पानी भर गया, उसके बाद कुंदन इसी गाड़ी के अंदर फस गया, और वो निकल नहीं पाया, जिसकी वज सकते हैं कि स्कॉर्पियो गाड़ी, जो लोडिंग गाड़ी होती है, वो यहां पर फस गई थी, इसके साथ साथ एक आटो फस गया था, और एक चौथी गाड़ी, यह कुंदन की फस गई थी, जिसने अपनी जान गवा दी, जाइब सी बात है देविंदर जी, अब तमाम ज जो जवाब देई है, उसमें साथ का आए कि यह हमारी जिम्मदारी नहीं थी, यह जिम्मदारी दिली सरकार की थी, और कहीं न कहीं, अब आने वाले समय में दिली सरकार इस पर क्या जवाब देती है, यह देखने वाली बात होगी, देवंदर जी